हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल techy animation में। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं आप कैसे 2021 में यूट्यूब चैनल का Custom URL बना सकते हैं। पर दोस्तों मैं बता दूं, आपका यूट्यूब चैनल कम से कम एक महीना पुराना, 100 सब्सक्राइबर और आपका चैनल का नेम यूनिक होना चाहिए। मतलब आपके चैनल के नाम से पहले कोई भी URL लेके रखा है तो आपको वो URL नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपका YouTube channel में 100 सब्सक्राइबर, यूनिक नेम और आपका YouTube channel एक महीना पुराना होना चाहिए तो ही आपको Custom URL मिलेगा, जो मैं आज इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों बिना कोई वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में youtube.com search कीजिए। उसके बाद इस 3 डॉट पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट पर क्लिक कर दीजिए ताकि आपका YouTube बिल्कुल डेस्कटॉप जैसा खुल जाए। दोस्तों उसके बाद राइट साइड कॉर्नर में आपका चैनल लोगो पर क्लिक करके क्रिएटर स्टूडियो पर क्लिक कर दीजिए। क्रिएटर स्टूडियो ओपन होने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल करने के बाद आपको कस्टमाइजेशन का ऑप्शन दिखेगा, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। कस्टमाइजेशन में जाने के बाद आपको बेसिक इन्फो दिखेगा, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करने के बाद चैनल URL option दिखेगा, आप वहाँ पर आ जाइए। यहाँ पर आपको set a custom URL option आ रहा होगा, आप उस पर क्लिक कर दीजिए। सेट ए Custom URL पर क्लिक करने के बाद आपका यूट्यूब चैनल का Custom URL आ जाएगा। अगर दोस्तों आप और भी यूनिक URL बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके यूनिक URL बना सकते हैं। पर दोस्तों मुझे अपना चैनल नेम से ही URL मिला है, इसीलिए मैं इस URL को सेव करने वाला हूँ। सेव करने के लिए पब्लिश पर क्लिक करके कॉन्फर्म पर क्लिक कर दीजिए। कॉन्फर्म पर क्लिक करने के बाद आपका चैनल का URL publish हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यही है हमारा वो चैनल का Custom URL. आप दोस्तों इस URL को कॉपी करके सर्च करके देख लेते हैं हमारा चैनल सर्च में आ रहा है या फिर नहीं। तो दोस्तों देख सकते हैं Custom URL search करने के बाद हमारा चैनल सर्च में आ रहा है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, कुछ पूछना है तो कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्योंकि मैं ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ।